हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में। आज बनाने जा रही हूँ मसाला छोले। ये छोले बहुत ही टेस्टी लगती है और इसको बहुत ही अलग तरीके से बना के तैयार करेंगे। इस तरह से hotel Jaisi chhole आप घर में बहुत ही आसानी से बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत ही गाढ़ी गाढ़ी बन के तैयार होती है। इसको बनाने के लिए छोले को मैंने चार से पाँच घंटे के लिए भिगा दिए थे। फिर प्रेशर कुकर लेना, उसमें छोले को डाल देना है। फिर मैंने तीन से चार मीडियम साइज़ के आलू को इस तरह से छील के कट कर लिया है। दो प्याज को इस तरह से कट करके मैंने तैयार कर लिया है। फिर इसको भी छोले के साथ हमको सीटी लगाना है। इस इस तरह से बनाने से छोले बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होती हैं। तो चने के साथ प्याज और आलू को डाल के नमक स्वाद अनुसार डालें या आधी छोटी चम्मच डाल सकते हैं, क्योंकि हम लोग आगे और नमक डालेंगे। एक गिलास पानी डाल के इसको पाँच से छः सीटी पका लेना है। इसके पकते तक हम लोग मसाला तैयार कर ले। एक पैन लीजिए, उसमें एक चम्मच जीरा डालिए, धनिया डालिए, कुछ सूखे मसाले डाल सकते हैं, जैसे दालचीनी डाले हैं मैंने, बड़ा इलायचा, छोटा इलायचा, तेज़पत्ता डाल के इस तरह से ब्राउन भून लीजिए। फिर जो चने के साथ हम लोग प्याज डाल के पकाए थे ना, उसको निकालने हैं और सूखे मसाले के साथ पीस लेना। सभी प्याज को इस तरह से निकाल लीजिए और पेस्ट बना, इससे ग्रेवी बहुत ही गाढ़ी बन के तैयार होती है। फिर एक पैन लेना है, उसमें दो चम्मच तेल डालिए, जीरा डालिए, तेज़पत्ता डालिए और जो हम लोग मसाला पेस्ट बना के रखे थे ना, उसको डाल देना है और इसको अच्छे से मिला लीजिए। अच्छे से पक जाने के बाद मैंने इसमें एक चम्मच अदरक और लहसुन का दरदरा कूटा हुआ पेस्ट डालना है। आप चाहो तो इसमें पेस्ट भी डाल सकते हैं। फिर इसको भी अच्छे से कलर चेंज होते तक पका लेना है। बहुत ही अच्छी ये ग्रेवी बन के तैयार होती है। इस तरह से आप भी एक बार बना के ज़रूर देखना। फिर इसको थोड़ा सा भूनने के बाद एक टमाटर को मैंने बारीक काट के डाल दीजिए। इसको भी अच्छे से भून लेना है। फिर सूखे मसाले मैंने हल्दी और मिर्ची लिए हैं, आधे आधे चम्मच इसको डाल सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डालें। नमक हम लोग पहले भी डाले हैं तो थोड़ा कम ही डालें। फिर इसको अच्छे से भून लीजिए एक से दो मिनट तक। फिर जो हम लोग चना उबाल के रखे थे ना प्रेशर कुकर में, उसी में मसाले को डाल के दो से तीन मिनट तक इसको भी अच्छे से पका लेना है, जिससे चने और आलू में मसाले अच्छे से कोट हो जाए। इस तरह से बहुत ही आसानी से छोले बना के आप भी तैयार कर सकते हैं। एक गिलास पानी डालिए और तीन से चार मिनट तक और पका लीजिए। तीन से चार मिनट के बाद धनिया पत्ती डालें और तैयार है छोले, जो खाने में बहुत ही टेस्टी है। इस तरह से hotel Jaisi chhole आप घर में बहुत ही आसानी से बना के तैयार कर सकते हैं। सभी को बहुत पसंद है। बहुत ही गाढ़ी गाढ़ी ये छोले बन के तैयार हुई है। घर में अगर मेहमान आ जाए तो झटपट इस तरह से छोले आप बना के तैयार कर सकते हैं। सभी को बहुत पसंद आएगा। एक बाउल में निकालिए और इसको रोटी, पूड़ी, चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। इसी तरह नए नए वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलें। आगे भी मैं इस तरह से नई नई वीडियो आप लोग के लेकर आती रहूँगी। Thank you for watching.